जय हिंद बच्चों, मैं रामनाथ पटले इस यूट्यूब चैनल Masab ji में आपका स्वागत करता हूं। आज के इस कालखंड में हम कक्षा 11वीं की त्रैमासिक परीक्षा वर्ष 2022-23 के कला एवं वाणिज्य संकाय के विद्यार्थियों के अर्थशास्त्र के प्रश्न पत्र में दिए हुए वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की जानकारी लेकर आए हैं। विद्यार्थियों, इन वस्तुनिष्ठ प्रश्नों से हमको आगामी अर्धवार्षिक तथा वार्षिक परीक्षा में आने वाले प्रश्नों के प्रति एक आइडिया होगा। साथ ही हमारा जो प्रश्न पत्र विगत दिवस संपन्न हुआ है, इस प्रश्न पत्र में आपके कौन से प्रश्न सही हैं और कौन से गलत हो गए हैं, इसकी भी जानकारी हो सकेगी। वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे आग्रह है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन प्राप्त होती रहे। तो आइए देखते हैं प्रश्न क्रमांक एक, सही विकल्प चुनकर लिखिए। इसके अंतर्गत पहला प्रश्न है, अनुसंधानकर्ता द्वारा स्वयं संकलित किए जाने वाले आंकड़े कहलाते हैं। यहाँ पर सही उत्तर है आ, प्राथमिक आंकड़े। दूसरा, जब समग्र की प्रत्येक इकाई का अध्ययन किया जाता है तो इसे कहते हैं, तो यहाँ पर सही उत्तर है आ, संगणना अनुसंधान। तीसरा, किसी पाई चार्ट के केंद्र पर कुल कोण होता है, यहाँ पर सही उत्तर है सा, 360 अंश। चौथा, 1 3 5 7 9 का अंकगणितीय माध्य होगा, यहाँ पर सही उत्तर है बा, 5। पांचवा, गणना के समय धन तथा ऋण चिन्हों को ध्यान नहीं दिया जाता, सही उत्तर है अ, माध्य विचलन में। छठवां, सहसंबंध गुणांक सदैव होता है, अ एक से अधिक, ब एक से कम और सा ऋण एक और धन एक के बीच। यहाँ पर सही उत्तर है सा ऋण एक और धन एक के बीच। दूसरा प्रश्न, रिक्त स्थानों में सही विकल्प चुनकर लिखिए। नंबर एक, पूर्व में उपयोग में आए हुए समंक खालिस्तान समंक कहलाते हैं। यहाँ पर तीन ऑप्शन है, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। तो सही उत्तर है द्वितीयक। दूसरा, वर्गीकरण ही खालिस्तान का आधार है, तो यहाँ हम लिखेंगे सारणीयन। तीसरा, सारणीयन तथा वर्गीकरण एक दूसरे के खालिस्तान हैं, तो यहाँ हम लिखेंगे पूरक। चौथा, खालिस्तान चित्र गोलाकार होते हैं, रिक्त स्थान में हम लिखेंगे वृत्तीय चित्र गोलाकार होते हैं। पांचवा, बहुलक वह मूल्य है जिसकी आवृत्ति खालिस्तान होती है अधिकतम। छठवां, प्रमाप विचलन सदैव खालिस्तान से निकाला जाता है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे माध्य। सातवां, सहसंबंध गुणांक का प्रतिपादन खालिस्तान ने किया, कार्ल पियर्सन। प्रश्न क्रमांक तीन, सही जोड़ियां बनाकर लिखिए। स्तंभ आ में दिए कथनों की जोड़ी हम स्तंभ बा से बनाएंगे। स्तंभ आ में पहले नंबर पर है प्राथमिक समंक, इसकी जोड़ी हम बनाएंगे ख मौलिक समंक से।
दूसरा, मध्य बिंदु, इसकी जोड़ी हम बनाएंगे का, उच्च सीमा तथा निम्न सीमा के औसत के बराबर। तीसरा, एक विमा चित्र, इसकी जोड़ी हम बनाएंगे घा, दंड चित्र से। चौथा, गणितीय माध्य, गा, समांतर माध्य को कहते हैं। पांचवा, विस्तार, इसकी जोड़ी बनाएंगे हम चा, सबसे बड़ा मूल्य ऋण सबसे छोटा मूल्य। और छठवां, सहसंबंध की अनुपस्थिति, इसकी जोड़ी बनाएंगे अंगा, आर बराबर जीरो। प्रश्न क्रमांक चार, सत्य असत्य लिखिए। नंबर एक, सरकारी प्रकाशन द्वितीयक समंक होते हैं, सत्य। नंबर दो, सारणीयन समंकों का पंक्तियों एवं स्तंभों में व्यवस्थित प्रस्तुतिकरण है, सत्य। तीसरा, दंडों के बीच समान अंतर रहता है, सत्य। चौथा, समांतर माध्य में पदों को आरोही क्रम में लिखना अनिवार्य है, असत्य। पांचवा, पूर्ण सहसंबंध धन ऋण एक होता है, सत्य। मानवीय आवश्यकताएं अनंत होती हैं, सत्य। प्रश्न क्रमांक पांच, एक शब्द में उत्तर लिखिए। नंबर एक, एक वचन के रूप में सांख्यिकी को क्या कहा जाता है? तो उत्तर में हम लिखेंगे एक वचन के रूप में सांख्यिकी को सांख्यिकी शास्त्र या विज्ञान कहा जाता है। बाउले के शब्दों में सांख्यिकी गणना का विज्ञान है या सांख्यिकी अनुमानों और संभावनाओं का विज्ञान है। दूसरा, उस समंक का नाम लिखिए जिनका संग्रहण अधिक खर्चीला होता है। तो इसका उत्तर है प्राथमिक समंक। नंबर तीन, सारणी में टिप्पणी कहाँ लिखी जाती है? सारणी के नीचे। चौथा, संचयी आवृत्ति वक्र को क्या कहा जाता है? तोरण या ओजाइव। पांचवा, अपकिरण की कौन सी माप सबसे अधिक विश्वसनीय है? उत्तर है प्रमाप विचलन। छठवां, सहसंबंध की श्रेणी अंतर्विधि का प्रतिपादन किसने किया? स्पीयरमैन ने। और सातवां, बहुवचन में सांख्यिकी से क्या अर्थ है? तो बहुवचन में सांख्यिकी का अर्थ होता है समंक अथवा सांख्यिकी सामग्री से, जैसे जनसंख्या के समंक, राष्ट्रीय आय के समंक आदि। तो विद्यार्थियों, इस प्रकार आज के इस कालखंड में हमने कक्षा 11वीं अर्थशास्त्र विषय की त्रैमासिक परीक्षा के प्रश्न पत्र के वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के बारे में जाना। अगले कालखंड में हम त्रैमासिक परीक्षा के प्रश्न पत्र का विश्लेषण करते हुए आपको दो अंक, तीन अंक और चार अंक वाले प्रश्नों की जानकारी देंगे। पुनः आग्रह है, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह परीक्षा उपयोगी जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।